हेलो एवरिवान आज मैं आपके लिए ब्रेट से जटपट बनने वाली चार ऐसी रेस्पिज लेकर आई हूँ जो बहुती इजी टेस्टी और हेल्दी है जो बच्चों के साथ साथ बढ़ों की भी फेवरेट बनने वाली है तो आईए शुरू करते हैं मोनिकाज DIY में आपका स्वागत है अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए रवा टोस्ट बनाने के लिए एक कप मलाई लेंगे तो यह घर के ही दूद की मलाई मैंने लिए है बरी कटा हुआ प्याज ड़ेंगे और फिर बरी कटिवी शिमला मिर्च डालेंगे और 2 से 3 चमाच हम इसमें सूजी यानी रवा के डालेंगे और नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग डालें तो यहां मैंने लाल मिच यूज की है आप काली मिच भी यूज कर सकते हैं और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इस तरह से सारा मिक्स्चर ब्रेड की एक साइट पर हम फिला देंगे और इसी तरह से बाकी साथे पीस भी तैयार कर लेंगे गैस ओन करेंगे और गरम तवे पर हलका सा बटर लगा कर हम मिक्स्चर वाली साइट को तवे पर रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए इसे सेख लेंगे तो इसी तरह से इसको पलट कर भी हम सेख लेंगे तो दोनों तरफ गोल्डन कलर आने पर हम इसे उतार लेंगे और फिर पाकी टोस्ट भी हम इसी तरह से सेख लेंगे रवा टोस्ट बनकर त्यार है तो इस तरह से गोल्डन कलर आने तक हम इनको सेखेंगे और ये बहुत ही tasty बनते हैं और चुटियों में बच्चे कुछ ना कुछ थोड़ी थोड़ी देर भाद मांगते रहते हैं तो आप उन्हें जटपट से ये बना कर दे सकते हैं तो आईए बढ़ते हैं अपनी दूसरी जटपट रेस्पी की और तो यहाँ पर मैंने चार अंडे लिये हैं और उसमें नमक, काली मिर्च और लाल मिर्च स्वाधनसार डालेंगे तो यह भी बहुत ही टेस्टी रस्पी है और फिर इसमें एक टेबल स्पून हम दूद डालेंगे और इन सब को अच्छे से फैंट लेंगे गैस ओन करेंगे और नॉन्स्टिक पैन में थोड़ा सा तेल डालकर हम ब्रेट स्लाइस को इस बैटर में डिप करके पैन में रखेंगे तो यह भी बहुत ही जटपट त्यार होने वाली रेस्पी है और बहुत ही टेस्टी और हेल्थी भी है और एक भी हमेशा घर में होते ही है अगर आप एक खाते हैं तो तो दोनों तरफ से गोल्डन कलर आने तक हम इसको सेख लेंगे तो एक टोस्ट भी बनकर तियार है तो आए बनाते हैं bread से त्यार होने वाली तीसरी जटपट रेस्पी तो यहां पर मैंने लिए हैं white bread आप चाहे तो आप brown bread भी ले सकते हैं तो मैं बनाने वाली हूँ बच्चों की फेबरेट चोकलेट सेंडविच चोकलेट सेंड़िच बनाने के लिए मैंने चोको चिप्स और साथ में कटे हुए बदाम लिये हैं और साथ में मैंने लिया है बटर अब ब्रेट स्लाइस के एक साइट पर हम बटर लगा लेंगे तो इस तरह से मैंने ब्रेट के स्लाइस के एक तरफ बटर लगा लिया है और दूसरी साइट ऐसे ही रखी है तो अब बिना बटर वाली साइट के उपर हम थोड़े से चोको चिप्स रखेंगे और साथ में इसके उपर कटे हुए बदाम भी रखेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी सेंडविच की रस्पी है और बच्चों को बहुत पसंद आती है बच्चे क्या बड़े भी इसे बहुत पसंद करते हैं अगर कई बार गर में कुछ मीठा ना हो खाने को और मीठा खाने का मन हो तो आप ये सेंडविच ट्राई करें आपको बहुत टेस्टी लगेंगे तो इस तरह से मैंने थोड़े से कटे हुए बड़ाम लगा दिये है और दूसरा स्लाइस उपर रखेंगे तो बटरवाली साइड मैंने उपर क्यों रखी है बाहर की तरफ इसी तरह से दूसरा सेंडविच भी त्यार कर लेंगे तो भी इसको टोस्टर में रखेंगे और गॉल्डन कलर होने तक हम इसको सेक लेंगे तो इस तरह का कलर आने पर हम इनको निकाल लेंगे यहां पर मैंने वाइट प्रेड यूज की है आप चाहे तो ब्राउन बेड भी यूज कर सकते हैं अगर आप घर पे नहीं बनाना चाहते तो आप मार्किट के भी स्प्राउट्स ले सकते हैं और एक पैकेट मैंने मसाला ओट्स लिये हैं और आप अगर चाहे तो आप प्लेन ओट्स भी यूज कर सकते हैं हाफ कप बेशन हाफ कप हरा धनिया पत्ती वन टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट नमक स्वाद अनुसार लाल मिर्च स्वाद अनुसार काली मिर्च वन फॉर्थ टीस्पून थोड़ा सा ओईल और पानी बैटर बनाने के लिए तो सबसे पहले मिक्सी के चटनी जार में स्प्रॉट्स को डाल कर हम पीस लेंगे और पीसने के लिए अगर जरूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी भी डाल लें दो से तीन चम्मच स्प्रॉट्स को मैंने पीस लिया है अब हम ड्राई ग्राइंडिंग जार में ओट्स को डाल कर इसका बरीक पाउडर कर लेंगे ओट्स का पाउडर त्यार करने के बाद हम एक मिकसिंड बाउल लेंगे और उसमें ओट्स डाल लेंगे डिस अन डाल लेंगे जो हमने स्प्राउट्स को भी पीस था उनको भी डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे और फिर नमक, मिर्च और काली मिर्च हम स्वादनुसा डाल देंगे और इनको बैटर बनाने से पहले एक बार हम चम्मा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम इसका गारा बैटर त्यार करेंगे तो इस तरह से मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका गारा गोल त्यार कर लिया है इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं पानी एक दम से ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें ब्रेड स्लाइस को भी काट लेंगे, आप अपनी पसंद की किसी भी शेप में काट सकते हैं, यहां पर मैंने एक पीस के चार पीस किये हैं, स्क्वेर शेप में काटा है जब भी ब्रेड पकोड़ा बनाया जाते हैं, तो उनको फ्राइ किया जाता है, लेकिन आज मैं बिना फ्राइ किया ब्रेड पकोड़ा बनाऊंगी एक नॉन स्टिक पैन लेंगे और उसमें बहुत ही कम ओयल डालेंगे, यहां पर मैंने वन टीस्पून ओयल यूज किया है, और उसको ब्रश से अच्छे से फिला दिया है अब बैटर को भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर ब्रेड के जो स्लाइस हमने काटे हैं, उनको बैटर में डाल कर अच्छे से कवर करेंगे ओईल के गरम होने पर मैंने फ्लेम को मेडियम कर दिया है, और फिर एक एक करके सारे स्लाइस हम पैन में रखेंगे तो इस तरह से हम बीना फ्राइ किये हुए भी हैल्धी तरीके से ब्रेड पकोडा बना सकते हैं एक साइट से कुछ देर पकने के बाद हम इनको पल्ट देंगे और फिर दूसरी साइट से भी पकने देंगे दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम इनको पकाएंगे और फिर निकाल लेंगे और इसी तरह से मैं बाक्ती भी बना लूँगी इस तरह से बनाए हुए ओर्स के ब्रेड पकोडा आप अपने बच्चों को टिफिनी में भी दे सकते हैं और ओफिस में लंच बॉक्स में भी लेकर जा सकते हैं ये हेल्धी रेस्पी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें तो बीना फ्राई किये ओट्स ब्रेट पकोड़ा बनकर त्यार है इसे आप ग्रीन चटनी के साथ या टोमेटो कैचप के साथ सर्व करें तिर आ हाँ यां 15gg 16 झाल